जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। मैं हूं Mayur Mogre. तो यहाँ पर इंडियन पॉलिटी का कोर्स जो थर्टी फर्स्ट मई से आने वाला था वो एडवांस में मैं लेकर आ गया हूं, तो वो भी वीडियोस अब ऐप पर अवेलेबल है, तो आप देख सकते हो। तो जल्द से जल्द MM Academy App को डाउनलोड कीजिए और जो वीडियोस है एंजॉय कीजिए। क्वालिटी कंटेंट आपको मिल रहा है, तो जो मौका है वो गंवाइए मत, जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए MM Academy App. जो लिंक है आपको कमेंट सेक्शन में पिन की हुई और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। ये देखिए दोस्तों, क्या जबरदस्त बात बोली गई है कि be the change you want to see in the world. हम सोचते हैं कि दुनिया जो है वो नेगेटिव हो रही है, हम सोचते हैं कि दुनिया जो है वो तो एकदम ही, अ, क्रूर होती जा रही है, हम सोचते हैं कि वॉयलेंस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, लेकिन हमारे अंदर, हमारे अंदर हम कितने नेगेटिव है ये हम कभी नहीं देखते हैं। हम सोचते हैं कि बाहर की वजह से हमारे अंदर नेगेटिविटी आ रही है, बाहर की वजह से हम जो है वो उस तरीके से हो रहे हैं, बाहर की वजह से हम डिप्रेस्ड हो रहे हैं। लेकिन पहले अगर आप खुद पॉजिटिव हो जाओ तो अपने आप सारी जो चीज़ें हैं वो पॉजिटिव होना शुरू हो जाएगी। वो तो बात आपने सुनी होगी कि नज़रिया बदलिए, नज़ारे अपने आप बदल जाएंगे। हम जैसा सोचते हैं वैसा हमें दिखता है। एक इंसान है जिसे जो पेड़ होते हैं, जो झाड़ होते हैं, उसमें भी वो बराबर वो जो बंजर ज़मीन है उसे ढूंढ लेता है, और एक इंसान है जो बंजर ज़मीनों में भी एक पेड़ को ढूंढ लेता है। तो इसीलिए डिपेंड आप पर करता है कि आप ढूंढ क्या रहे हो, डिपेंड आप पर करता है कि आप सोच क्या रहे हो, और जो चीज़ आप सोचोगे, जो चीज़ आप चाहोगे, वही चीज़ तो आपको दिखाई देगी। तो इसीलिए अगर आप नेगेटिव आपको दिखाई दे रहा है, इसका मतलब यह है कि आपके अंदर जो है वो नेगेटिविटी है, और तब जब आपके अंदर की नेगेटिविटी को आप निकाल दोगे, पॉजिटिविटी में तब्दील कर दोगे, तो हर चीज़ में आपको अपॉर्चुनिटी और पॉजिटिविटी ही नजर आएगी। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज हम 29 मई का जो एनालिसिस है वो देखने वाले हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल्स हैं, इस वीडियो को आपके सामने प्रेजेंट करूंगा मैं Mayur Mogre. सबसे पहले मैं बेस्ट एक्सरसाइज देखते हैं। तो यहाँ पर ये जो रिवर है ये कौन सी है ये आपको बताना है। तो आपको करना क्या है, वीडियो को पॉज करना है, इस रिवर की रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन लिखना है और फिर वीडियो को रिज्यूम करना है। आप मुझे Facebook, instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। पीडीएफ और वीडियो अपडेट्स के लिए आप मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हो, लिंक सभी की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो आइए यहाँ पर हम वोकैब जो है वो देख लेते हैं। मतलब हम हर रोज़ नए वर्ड्स जो है वो सीखते हैं। तो यहाँ पर हम कुछ नए वर्ड्स सीखेंगे, और जैसा मैं हमेशा कहता हूँ कि ये जो वर्ड्स है इसे सेंटेंस में बनाकर आप कमेंट सेक्शन में लिखिए। उसी के साथ साथ आप आपके पूरे दिन भर में ये जो वर्ड्स है आपके बोलने में कहीं ना कहीं इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। तो पहला वर्ड यहाँ पर हम देख रहे हैं डॉजेडली। इसका मतलब क्या होता है? फर्मली, दृढ़तापूर्वक। हम कहते हैं ना कि एकदम फर्मली उसने ये चीज़ कही, एकदम फर्मली उसने ये बात कही, एकदम फर्मली उसने अपना डिसीजन लिया। तो ये है डॉजेडली। तो अगर आपने आपका यूपीएससी क्लियर करने का डिसीजन फर्मली लिया है तो आज फर्मली मत बोलिए, आज किसी ना किसी को जाकर बोलिए कि जो मैंने यहाँ पर मेरा डिसीजन लिया है यूपीएससी या कोई भी स्टेट पीएससी को क्लियर करने का, वो डॉजेडली लिया है। तो यहाँ पर जो सेंटेंस है उसमें हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं कि she doggedly refused his proposal.
मतलब उस बंदे ने जो उसे प्रपोज किया था तो उस बंदी ने डॉजेडली उसे रिफ्यूज़ कर दिया, फर्मली उसे रिफ्यूज़ कर दिया, दृढ़तापूर्वक उसे रिफ्यूज़ कर दिया। दूसरा यहाँ पर है एस्टोनिशिंग। एस्टोनिशिंग का मतलब होता है वेरी सरप्राइजिंग, आश्चर्यजनक। हम कहते हैं एकदम आश्चर्यजनक तरीके से वो चीज़ हुई। तो यहाँ पर सेंटेंस में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, the response for M M academy is astonishing. मतलब यहाँ पर जो आपने रिस्पॉन्स दिया है MM Academy को वो एस्टोनिशिंग है, सरप्राइजिंग है, आश्चर्यजनक है और एक्चुअल में ऐसा है क्योंकि जिस तरीके से आपने रिस्पॉन्स दिया है सच में वो एस्टोनिशिंग है। और बहुत बहुत शुक्रिया, और इसके वजह से मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी और ज़्यादा बढ़ जाती है। और थर्ड यहाँ पर जो सेंटेंस है वो आता है, वर्ड आता है फलक्रम। फलक्रम का मतलब होता है कि एक ऐसा पॉइंट जहाँ से कुछ चीज़ जो है वो टर्न हो जाती है। मतलब यहाँ पर ऐसा था ना, मैच जो चल रही है, क्रिकेट मैच चल रही है, कुछ टर्निंग पॉइंट आ जाता है, उसे हम कह सकते हैं फलक्रम। तो यहाँ पर आधार, कि इस आधार पर मैच जो है वो कंप्लीटली चेंज हो गई, इस आधार पर उसकी ज़िंदगी जो है वो कंप्लीट चेंज हो गई, इस आधार पर उसका जो रवैया है वो कंप्लीटली चेंज हो गया। तो यहाँ पर सेंटेंस में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं कि his support in her hard times became fulcrum for their relationship. मतलब वो जो रिलेशनशिप में आए हैं उसका एक टर्निंग पॉइंट, एक फलक्रम क्या बना, तो उसका जो सपोर्ट था उस बंदी के हार्ड टाइम्स में। तो इस तरीके से यहाँ पर ये जो वर्ड्स हैं हमें देखने को मिलते हैं, तो आपके सेंटेंसेस में आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। आइए यहाँ पर एक्सप्लेन सेक्शन देखते हैं। इसमें फिर से लोकस्ट की जो है वो बात की गई है। तो लोकस्ट अब यहाँ पर नेक्स्ट क्या होना चाहिए इसके बारे में बात की जा रही है, तो एक बार रिवाइज कर लेंगे इस चीज़ को। उसी के साथ साथ महाराष्ट्र में जो रिस्ट्रिक्शंस है वो थोड़े ईज किए जा सकते हैं। तो अब यहाँ पर क्या हो सकता है, कोविड को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। नेक्स्ट यहाँ पर हमें एडिटोरियल पेज में अब देखिए एक बहुत ही दर्दनाक चीज़ हमें देखने को मिली है। मतलब रेलवे स्टेशन पर जो माँ है, माँ की डेथ हो गई और जो बच्चा है वो फिर भी उसे पता नहीं है कि अब माँ कभी नहीं उठेगी। उसे लग रहा था कि वो सो रही है और वो उसके साथ खेल रहा था। तो मतलब समझ में नहीं आ रहा है किस तरीके से इस चीज़ को बयां करें, किस तरीके से हम मतलब हम फ़ैन के नीचे बैठते हैं, हम एसी में बैठते हैं, हम कूलर में बैठते हैं, हमारे सर के ऊपर छत है। और दुनिया में ऐसी भी जगहें हैं जहाँ पर छत नहीं है और हम हमारी तबीयत ख़राब होती है तो हम हॉस्पिटल जा सकते हैं, हमारी तबीयत ख़राब होती है तो हम दवाइयाँ ले सकते हैं। लेकिन दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जिनकी डेथ हो जाती है और पता भी नहीं चलता है। तो सोचिए कि हमारे पास जो चीज़ें नहीं हैं उसके लिए हम रोते रहे या फिर हमारे पास जो चीज़ें हैं उसके लिए हम शुक्र मनाएं। बहुत ज़रूरी है कि जिससे कि हम हमारे अंदर जो नेगेटिविटी है उसे हम पॉजिटिविटी में तब्दील कर सकते हैं। और जब हमारी नेगेटिविटी को हम पॉजिटिविटी में तब्दील करेंगे तब जाकर ये पूरा दुनिया, देखिए देश जो है, ये देश भले ही इंसानों ने बनाए हुए हैं, भारत बोलिए, लेकिन जो नेचर है, नेचर के लिए तो पूरी अर्थ जो है वो एक समान है।
और हम अगर सारी चीज़ों के बियॉन्ड सोचने लग जाए, इस यूनिवर्स के बियॉन्ड सोचने लग जाए, तो फिर हमें पता चलेगा कि हम और हमारी प्रॉब्लम्स ये कितनी छोटी है। और इस तरीके के जब हम दृश्य देखते हैं तो हमें पता चलता है कि दुनिया में जितना हमें मिला हुआ है, शायद आधे से ज़्यादा लोगों को वो भी चीज़ें नहीं मिली हुई है। तो इसीलिए यहाँ पर पॉजिटिव रहना हमारे लिए ज़रूरी है, जिससे कि जिन्हें ज़रूरत है पॉजिटिविटी की, उन तक हम ये पॉजिटिविटी जो एनर्जी है वो पहुँचा सके। हमारे पास बहुत सारी चीज़ें हैं, हम रोते रहते हैं कि हमें पूमा का जूता नहीं मिला, हम रोते रहते हैं कि हमें जो चप्पल है वो नहीं मिली, लेकिन दुनिया में कितने सारे लोग होंगे जो बिना चप्पल के, बिना जूते के घूम रहे हैं। कितने सारे लोग होंगे जिन्हें खाने के लिए एक वक्त की रोटी नहीं मिल रही है। कितने सारे लोग होंगे जिन्हें पढ़ने के लिए किताब तो छोड़िए, जिन्हें पढ़ने के लिए कोई राह नहीं मिल रही है। तो इसीलिए आज जब हमें यहाँ पर पढ़ने की, आज जब हम हमारे ड्रीम्स को पूरा करने के लिए एक जो दृढ़ वचन ले सकते हैं, तो मतलब हम यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रिविलेज्ड हैं। तो इसीलिए यहाँ पर बहुत ज़रूरी है हमें ये सोचना कि जो हमारे पास है वो बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर एक ऐसा ही दृश्य हमें देखने को मिला था जहाँ पर एक छोटा बच्चा वो खेल रहा है, उसे पता नहीं है, मतलब, मतलब ये बयान नहीं कर सकता हूँ मैं कि किस तरीके का दृश्य है वो। तो इसीलिए यहाँ पर जिस तरीके से भी आप हेल्प कर सको, किसे भी, मतलब, मतलब जो आपके घर पे काम कर रहे होंगे, अभी वो काम पर नहीं आ पा रहे हैं, या फिर जो भी लोग हैं, एक बार उनका हाल-चाल पूछ लीजिए, एक बार उनसे बात कर लीजिए, एक बार उनको पैसों की ज़रूरत तो नहीं है वो पूछ लीजिए। हो सकता है कि उन्हें अभी पैसों की ज़रूरत पड़े और फिर आप अभी उन्हें दे दो, फिर वो जब काम पर आएंगे तब आप हिसाब जो है वो बराबर कर लीजिएगा। लेकिन आप पूछ लीजिए, कहीं उनका हाल जो है वो बेहाल तो नहीं हो रहा है। चलिए नेक्स्ट इस पर बढ़ते हैं। यहाँ पर जो, अ, ड्राइंग क्लोजर इन क्राइसिस, इसके बारे में आर्टिकल बात कर रहा है। अब यहाँ पर क्या है, जो अफ्रीका है, अफ्रीका और इंडिया के जो रिलेशंस है उसके बारे में आर्टिकल बात कर रहा है। तो डिटेल में देखेंगे क्योंकि ये जो चीज़ है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये हमारे जीएस पेपर 2 जो है उसमें इंटरनेशनल रिलेशंस जो होते हैं उस पर्सपेक्टिव से ये आर्टिकल हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये वाला जो आर्टिकल है हेल्थ पार्टनरशिप की बात कर रहा है, तो ये भी आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अच्छे तरीके से देखने की कोशिश करेंगे। तो आइए यहाँ पर लोकस्ट जो है उसके बारे में देखते हैं। अब ये हमारे जीएस पेपर 1 के लिए इंपॉर्टेंट है। लोकस्ट ये large mainly tropical grass hoppers है, स्ट्रॉन्ग पावर होती है उनकी फ्लाई करने की। उसी के साथ साथ ये ऑर्डिनरी ग्रास हॉपर जो है उनसे अलग होते हैं, इनकी एबिलिटीज़ काफ़ी चेंज होती है, इनका बिहेवियर काफ़ी चेंज होता है और उसी के साथ साथ काफ़ी दूर तक माइग्रेट कर सकते हैं।
लोकस्ट जो है जनरली मंथ ऑफ जून जुलाई में हमें देखने को मिलते हैं एज इंसेक्ट्स, ठीक है। उसी के साथ साथ लोकल्स जो है उनकी हाई कैपेसिटी होती है मल्टीप्लाई होने की। तो ये कुछ उनके सैलिएंट फीचर्स है जो डायरेक्टली आपको सेंटेंसेस बनाकर एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अब यहाँ पर हो क्या रहा है, जब हम यहाँ पर जून की बात करते हैं तो अभी हमें मई में ही ये जो इनका अटैक है ये क्यों देखने को मिल रहा है, तो यही सारी चीज़ें हम यहाँ पर जानेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो किस तरीके से लोकल्स जो है उसका अटैक होता है, पूरा झुंड में करते हैं, झुंड में करते हैं और पूरी तबाही मचा देते हैं। अब यहाँ पर देखिए जो वेजिटेशन है उसको काफ़ी ज़्यादा थ्रेट होता है। लोकल्स जो है अडल्ट ये बहुत ज़्यादा खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा, मतलब आप समझ लीजिए कि पूरा जो एक फार्म है उसे वो नष्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर बट ऑब्वियस है कि जब वो फार्म नष्ट कर देंगे, जब वो खाना पूरा नष्ट कर देंगे तो हमारा सप्लाई गैप जो है वो क्रिएट हो जाएगा। सप्लाई गैप क्रिएट हो जाएगा तो हमारा जो फूड स्टोरेज है वो यहाँ पर ख़तरे में आ सकता है, है ना। ऑलरेडी यहाँ पर पेंडेमिक की वजह से काफ़ी प्रॉब्लम्स हो रही है, तो अब यहाँ पर जब फूड इन्फ्लेशन भी इंक्रीज हो जाएगा तो और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। और इसीलिए यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है वो दी गई है कि लोकस्ट अटैक जो है वो हो रहा है। अब यहाँ पर आप देखिए डेजर्ट लोकस्ट, जिसका साइंटिफिक नाम जो है ये हमें देखने को मिलता है, तो दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली साइंटिफिक नाम जो है आपको पूछा जा सकता है, जो कि बिलोंग करते हैं फैमिली ऑफ ग्रास हॉपर से। नॉर्मली यहाँ पर सेमी एरिड और डेजर्ट रीजन जो है वहाँ पर हमें ब्रीड करते हुए देखने को मिलते हैं, ठीक है। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो एग्स है वो ले करते हैं बेयर ग्राउंड्स पर, जो भी बेयर ग्राउंड होता है, बंजर जमीन होती है, वहाँ पर वो एग्स जो है वो ले करते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर आप राजस्थान देखो तो वहाँ पर वो ले कर सकते हैं, लेकिन इंडो गैंगेटिक प्लेन जो है वहाँ पर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पर they can lay in Rajasthan but not in Indo Gangetic plain, ठीक है। अब ग्रीन वेजिटेशन जो है वो हॉपर्स के डेवलपमेंट के लिए रिक्वायर्ड होती है, मतलब यहाँ पर पैदा होने के लिए देखिए, मतलब नेचर निसर्ग जो है उसका एक आप पहलू देखिए कि यहाँ पर पैदा होने के लिए उनको बंजर ज़मीन चाहिए, लेकिन डेवलप होने के लिए उनको सुपीक ज़मीन चाहिए। तो मतलब समझ सकते हो किस तरीके से नेचर जो है अपना खेल खेलता है। तो इस तरीके से यहाँ पर राजस्थान जो है वहाँ पर वो एग्स ले कर सक-, सकते हैं, वहाँ पर ब्रीडिंग हो सकती है, सब कुछ हो सकता है, लेकिन डेवलपमेंट अगर करना है तो ग्रीन वेजिटेशन चाहिए होती है, इसलिए तो फार्म के फार्म वो तहस नहस कर देते हैं। अब नॉर्मल ब्रीडिंग एरिया अगर हम देखते हैं तो इस तरीके का हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर जो हॉर्न है अफ्रीका का, यहाँ पर हमें मोस्टली ब्रीडिंग ग्राउंड जो है उसका देखने को मिलता है। उसी के साथ फिर अब ये इस तरीके से ट्रैवल हो रहे हैं और ट्रैवल होते होते अभी वो भारत में भी एंटर कर चुके हैं, राजस्थान गुजरात साइड में हमें वो देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पर आप देखोगे तो जुलाई अक्टूबर नॉर्मली होता है, तो यहाँ पर अर्ली पहले क्यों आ गया है, मई में ही क्यों देखने को मिल रहा है? प्रोबेबली अनयूजुअल साइक्लोनिक स्टॉर्म जो हमें 2018 में देखने को मिला था, ध्यान दीजिएगा 2018 की बात हो रही है। 2018 में जो हुआ था अरेबियन सी में साइक्लोन स्टॉर्म मिकुनु और लुबान, ये जो है ये ओमान और येमेन यहाँ पर स्ट्रक किए थे।
अब उसके वजह से क्या हुआ था, ये जो एरिया है जहाँ पर ये मोस्टली ब्रीड करते हैं, तो ये एरिया में बरसात हो गई थी। अब बट ऑब्वियस है कि ये एरिया में जब बरसात हो रही है तो यहाँ पर वो ब्रीडिंग कर पाएंगे क्या? नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर वो पैदा कर पाएंगे क्या? नहीं कर पाएंगे। तो ये यहाँ पर प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिल रही थी। इसकी वजह से क्या हुआ कि यहाँ पर जो ब्रीड करते हैं तो पहले ही ये लोग यहाँ पर मूव होना शुरू हो गए। नहीं तो यहाँ पर क्या था, ब्रीडिंग वगैरह हो गई, उसके बाद ये लोग यहाँ पर मूव होते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर वेजिटेशन जो है सर्च करते हैं। लेकिन यहाँ पर बरसात जो है वो होने लगी थी, जिसके लिए इनको सूटेबल एटमॉस्फेयर यहाँ पर नहीं मिल रहा था, और इसीलिए यहाँ पर क्या हुआ, ये लोग मूव करने लग गए। और क्या हुआ, हेवी रेन जो है यहाँ पर ट्रांसफॉर्म हो गया, तो उनकी इनहेबिटेड कंडीशन जो है वो यहाँ पर शुरू हो गई थी। और इसीलिए अब क्या हुआ, यहाँ पर जो लोग हैं वो ट्रैवल करना, मतलब जो लोकस्ट है वो ट्रैवल करना शुरू हो गया। क्लियर है? तो इसलिए हमें यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हो इंडिया में किस तरीके से उसने एंटर किया है। तो ये पूरा एरिया, ये पूरा पैच जो है आप देख सकते हो। और उस तरीके से यहाँ पर भी अब ये मूव हो रहा है, दूसरे एरिया में भी मूव होता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर आप देखो तो पाकिस्तान और इंडिया जो है, ये लोकस्ट ये एक ऐसी चीज़ है जिससे दोनों साथ में मिलकर लड़ रहे हैं। मतलब यहाँ पर देखिए कि इंसानों के ज़रूरत के हिसाब से वो हाथ भी मिला लेते हैं और दुश्मनी भी मोड़ ले लेते हैं। मतलब यहाँ पर पाकिस्तान और इंडिया दोनों के जो टेररिज्म है उसको लेकर जो आइडियोलॉजी है वो अलग है, तो दोनों यहाँ पर एक दूसरे के अगेंस्ट में लड़ रहे हैं, लेकिन लोकस्ट को लेकर दोनों की आइडियोलॉजी सेम है, तो यहाँ पर साथ में लड़ रहे हैं। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर देखने को मिलता है कि सब आइडियोलॉजी का खेल होता है। हमारे आइडियोलॉजी के साथ है तो हमारे दोस्त है, हमारे आइडियोलॉजी के खिलाफ है तो हमारे दुश्मन है। इसीलिए अगर हमारा कोई दुश्मन है या फिर हमारा कोई एनिमी है तो ऐसा समझिए कि ये उसमें कोई खराबी है इसलिए नहीं, सिर्फ आइडियोलॉजिकल डिफरेंस है, शायद उसके वजह से हमें ये जो चीज़ें हैं वो देखने को मिले। अब ये मैं देशों के बीच की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो चीज़ है टेररिज्म, ये पूरी दुनिया के लिए ही खराब है, है ना। अगर उसको कोई समर्थन कर रहा है तो बट ऑब्वियसली कि वो प्रॉब्लमेटिक ही है। लेकिन यहाँ पर मैं हमारे बीच की बात कर रहा हूँ, जो ह्यूमंस है उनके बीच की बात कर रहा हूँ कि आइडियोलॉजिकल यहाँ पर डिफरेंस हो सकता है, इसीलिए नफरत मत कीजिए किसी से भी। अब यहाँ पर आप देखो तो जो, अ, फर्दर ईस्टवर्ड मूवमेंट जो है वो क्यों हो रही है, तो बट ऑब्वियस है कि यहाँ पर इमैच्योर लोकस्ट जो है वो हमें देखने को मिल रहे हैं, जिन्हें वेजिटेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब यहाँ पर आप देखो तो राजस्थान जो है, गुजरात जो है, उसका जो स-, वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पर वो ब्रीडिंग वगैरह तो सब हो रही है, लेकिन अब उनको डेवलपमेंट के लिए जो है वो तो वेजिटेशन चाहिए, तो अब वो कहाँ मिलेगी, तो इसलिए यहाँ पर वेस्ट ये जो है ईस्टवर्ड मूवमेंट जो है उनकी देखने को मिल रही है। मतलब वो यहाँ पर खुद के वेट जितना पूरा खा सकते हैं, तो आप सोचिए कि यहाँ पर जो है वो कितना ज़्यादा खा पाएंगे, है ना। राजस्थान जो है वो यहाँ पर इनफ उनकी जो हंगर है वो सेटिस्फाई नहीं कर पाएगा, इसलिए क्योंकि वहाँ पर क्रॉप नहीं है, फील्ड नहीं है, तो इसलिए क्या हो रहा है, अब वहाँ पर वो जयपुर बोलिए, नागपुर बोलिए, इस तरफ वो बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब मध्य प्रदेश बोलिए, इस तरफ जो है वो बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो जब इनका यहाँ पर अटैक होगा तो बट ऑब्वियस है कि यहाँ पर क्या होगा, फूड जो है उसकी सिक्योरिटी को प्रॉब्लम हो सकता है। तो अब यहाँ पर लोकस्ट से लड़ने के लिए क्या हमारे पास कोई सोल्यूशन नहीं है? बिल्कुल है। हिस्टोरिकली लोकस्ट जो है वो यहाँ पर जो ऑर्गेनोफॉस्फेटिसाइड जो है ये यहाँ पर स्प्रे किया जाता था रात को, और उसी के साथ साथ यहाँ पर क्या होता है, फिर उनकी जो डेथ है वो हो जाती है। मतलब फार्मर को एडवाइस किया जाता है कि आप वो केमिकल जो है, ये ऐसे केमिकल्स आप स्प्रे कीजिए जिससे कि क्या होगा, जो स्वैम्स है उनको यहाँ पर कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन सेंटर जो है उन्होंने फोर्टीन मई को बैन कर दिया है इन सब का इस्तेमाल, ठीक है। और उसी के साथ साथ जो मेलेथियन है उसका भी यहाँ पर वो बैन की लिस्ट में जो है वो लेकर आ गया, क्योंकि यहाँ पर प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट होता है, ठीक है। अब लेकिन लोकस्ट कंट्रोल के लिए इसे अलाउ किया गया है। तो ये जो चीज़ें हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कौन-कौन सी चीज़ें सरकार की तरफ से बैन की गई है ये भी अक्सर एग्जाम में जो है वो पूछा जाता है। तो ये है लोकस्ट के बारे में, कई बार हमने देखा हुआ है, फिर से मैंने सोचा एक बार आपको बता दूँ। चलिए नेक्स्ट है यहाँ पर, अब महाराष्ट्र जो है उसने यहाँ पर क्या करना चाहिए कोविड के बचाव के लिए, क्योंकि महाराष्ट्र में अगर आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा, maybe much more vigorously and doggedly, है ना। यहाँ पर हमें जो काम है वो करना चाहिए महाराष्ट्र में जो कोरोना वायरस उसके केसेस को रोकने के लिए। एक चीज़ जो यहाँ पर हमें देखने को मिलती है कि डिसेंट्रलाइजेशन जो है डिसीजन मेकिंग में वो होना चाहिए और रिसोर्स के एलोकेशन के लिए होना चाहिए। नहीं तो क्या होता है, एक ही अगर इंसान सेंट्रलाइज तरीके से सिर्फ चीफ मिनिस्टर जो है वही अगर सारी डिसीजन ले तो फिर प्रॉब्लम क्रिएट होती है। क्योंकि अगर आप देखो महाराष्ट्र में 36 डिस्ट्रिक्ट्स, उसी के साथ साथ अलग-अलग जो वहाँ पर चीज़ें हैं वो देखने को मिलती है, अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग केसेस देखने को मिल रहे हैं। मतलब पहले जो ग्रीन जोन में थे, अगर आप वर्धा देखोगे तो पहले वो ग्रीन जोन में था, लेकिन अब वहाँ पर केसेस जो है ट्रिमेंडसली इंक्रीज हो रहे हैं। पहले गढ़चिरौली जो है वो ग्रीन जोन में था, अब केसेस ट्रिमेंडसली इंक्रीज हो रहे हैं। तो इस तरीके से अगर आप देखो तो केसेस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो लोकल अथॉरिटी जो है उनको ये पावर दी जानी चाहिए, जैसे नागपुर में हुआ था, ठीक है, नागपुर में उसे जो ग्रेड जोन है उसमें नहीं रखा गया था, वहाँ पर जो छूट है वो दे दी गई थी। लेकिन फिर वहाँ के जो कमिश्नर है आ, बहुत स्ट्रिक्ट है, तो उन्होंने काफ़ी फेमस भी है, तो उन्होंने यहाँ पर तुकाराम नाम आपने सुना होगा, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने यहाँ पर बोला कि नहीं मुझे यहाँ पर बंद रखना है सब, ये मैं बंद ही रखूँगा। तो ये क्या हुआ कि उसके वजह से जो केसेस है वो काफ़ी कंट्रोल में आ गए, है ना। तो इस तरीके से जो लोकल अथॉरिटी है, डिसेंट्रलाइजेशन यहाँ पर हमें देखा जाना चाहिए। उसी के साथ साथ नेशनल लेवल पर अगर आप देखो तो लॉकडाउन जो है वो यहाँ पर सस्टेन नहीं कर सकते हम ज़्यादा दिनों तक, क्योंकि इकोनॉमी जो है तहस नहस हो रही है। तो इसीलिए यहाँ पर लोकल लेवल पर, कम्युनिटी लेवल पर यहाँ पर अथॉरिटीज़ प्रोवाइड करना चाहिए, उनको एम्पावर करना चाहिए रिसोर्सेज के साथ, पावर के साथ। मुंबई पुणे अगर स्पेसिफिकली देखा जाए, यहाँ पर केसेस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, लोकेलिटीज़ काफ़ी क्राउडेड है, है ना। अगर आप देखो तो वहाँ पर जो स्लम है, धारावी है, वो इतना कंजस्टेड है, एशिया का सबसे ज़्यादा कंजस्टेड माना जाता है, और वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना ऑलमोस्ट नामुमकिन है।
तो अब यहाँ पर क्या करना चाहिए? अब देखिए यहाँ पर होम आइसोलेशन जो है वो रखना काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि जब वहाँ पर एक हाथ पर दूसरा घर है, एक हाथ पर दूसरा आदमी सो रहा है दूसरे घर का, तो फिर ऐसे सिनारियो में कैसे आप सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर सकते हो, कैसे आप होम आइसोलेशन कर सकते हो? इसीलिए यहाँ पर होम क्वारंटीन तो वहाँ पर पॉसिबल ही नहीं है। तो यहाँ पर क्या करना चाहिए, आइडेंटिफाई करना चाहिए, क्रिएट करना चाहिए, आइसोलेट फैसिलिटीज़ जो है वो यहाँ पर रखी जानी चाहिए, वेंटिलेशन जो है उसकी फैसिलिटी यहाँ पर प्रोवाइड की जानी चाहिए, हेल्थ केयर स्टाफ जो है वो यहाँ पर दिया जाना चाहिए। जो क्वारंटीन में है उनको यहाँ पर जो ईजियर और फास्टर एक्सेस जो है प्रोवाइड किया जाना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट है साइकोलॉजिकल कन्फ्रंटिंग, क्योंकि देखिए मोस्टली क्या हो रहा है कि जो अ, लोग होते हैं, है ना, जो पेरेंट्स है, पेटेंट कहाँ से आ गया यार, जो पेरेंट्स है, जो फैमिली है, तो उनको यहाँ पर क्या है कि एक हम साइकोलॉजिकल कन्फ्रंटेशन अगर प्रोवाइड करते हैं तो ज़्यादा बेटर होता है, क्योंकि साइकोलॉजिकल कन्फ्रंटेशन नहीं होगा तो उनमें डर रहेगा कि भैया आप गए, हो गया मतलब गए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। उसी के साथ साथ यहाँ पर जितने भी एफर्ट्स है कि हम यहाँ पर टेस्टिंग बढ़ा सके वो रखना चाहिए, जो एबिलिटी है ट्रेस करने की वो बढ़ाना चाहिए, आइसोलेट करने की बढ़ाना चाहिए, जो पॉजिटिव केसेस है उन्हें जल्द से जल्द यहाँ पर निकालना चाहिए। उसी के साथ साथ यहाँ पर ट्रेस और आइसोलेट करना प्राइमरी कॉन्टैक्ट को, ये यहाँ पर बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर जो सेकेंडरी कॉन्टैक्ट होते हैं, अब देखिए यहाँ पर क्या है कि ये इंसान है, ठीक है, एक इंसान है, इस इंसान को कोरोना वायरस है, ठीक है। अब ये इंसान प्राइमरीली किससे मिला था, मतलब ये इंसान एक्चुअल में जिससे जाकर मिला है, ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या है, इसका रिलेटिव है, इसका दोस्त है, इसको जाकर मिला है। इसे ढूंढना काफ़ी आसान है क्योंकि इसको हुआ था, इसको पूछ लिए कहाँ कहाँ तुम गए थे, भैया मैं इसको मिला था, फिर इसको मिला था, है ना, तो ये जानना काफ़ी आसान है, इनको हम सीधा क्वारंटीन कर सकते हैं। लेकिन जो सेकेंडरी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, मतलब ये यहाँ से क्या जा रहा है, ये यहाँ से गाड़ी से जा रहा है इसके पास मिलने के लिए, तो बीच में इसको जो भी मिले होंगे, मतलब मिले होंगे मतलब बातचीत नहीं, लेकिन इसके पास से गुजरे होंगे, तो ये जो सेकेंडरी कॉन्टैक्ट्स है इनको पकड़ना काफ़ी मुश्किल होता है। तो इसके लिए ज़्यादा एफर्ट जो है वो यहाँ पर लगाए जाने चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर सोल्यूशन ओरिएंटेड देखने को मिलती है। उसी के साथ साथ यहाँ पर लॉकडाउन जो उसने सर्टन एक्सटेंट तक यहाँ पर बेनिफिट पहुँचाया है, लेकिन कंटिन्यू इस तरीके से चलता रहे ये काफ़ी मुश्किल है। इसीलिए यहाँ पर हमें एडिक्वेट हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो प्रोवाइड करना चाहिए। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो हेल्थ रिसोर्सेस है उसको भी यहाँ पर स्केल अप करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए जो स्टेट गवर्नमेंट है प्रोबेबली यहाँ पर एम्प्लॉयज़ जो है वो ज़्यादा बढ़ाना चाहिए सर्विलेंस स्टाफ के रूप में, कि बस सर्विलेंस के लिए जितने ज़्यादा एम्प्लॉयज़ हो सके हम उन्हें बढ़ा सके। उसी के साथ साथ डोर टू डोर जो है जाना चाहिए जिससे कि हेल्थ इन्फॉर्मेशन जो है लोगों की वो कलेक्ट की जा सके। अब यहाँ पर क्या होता है कि इन्फेक्शन जो है वो लोकेलिटी में बहुत ज़्यादा स्प्रेड होता है, इसीलिए यहाँ पर पूरी लोकेलिटी को आइसोलेट करना ये भी यहाँ पर बहुत ज़रूरी है।
जो टीचर्स है, बाकी एम्प्लॉयज़ है जो कि यहाँ पर ट्रेंड नहीं है इस पर्पस के लिए, है ना, करंटली बहुत सारे ऐसे लोग हैं, लेकिन यहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जॉब है कि यहाँ पर क्या होता है, जो भी इन्फेक्शियस डिसीज होते हैं उसमें आपको प्रॉपर तरीके से जो लोग हैं उनको रखना होता है कि भैया ये जो है ट्रेंड लोग हैं, इनको पता है किस तरीके से बर्ताव करना है, नहीं तो लोग गए यहाँ पर देखने के लिए, सर्विलेंस करने के लिए, खुद कोरोना पेशेंट जो है बनकर आ गए, ऐसा भी यहाँ पर देखने को मिलता है। चलिए नेक्स्ट चीज पर बढ़ते हैं। यहाँ पर ड्राइंग क्लोजर इन क्राइसिस। अब यहाँ पर क्या है, अफ्रीका और इंडिया के बारे में रिलेशनशिप के बारे में बात की गई है। सोल्यूशन ओरिएंटेड आर्टिकल है, बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे जीएस पेपर 2 के लिए, जो इंटरनेशनल रिलेशन का पार्ट होता है उसके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए अफ्रीका डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है हर साल मई 25 को, जिससे कि जो यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन है अफ्रीकन यूनिटी, इसको यहाँ पर कॉमेमोरेट किया जा सके। इंडिया जो है वो क्लोजली एसोसिएटेड है, है ना, जो भी यहाँ पर कॉलोनियल पास्ट हम शेयर करते हैं, रिच कंटेम्प्रेरी टाइज हम शेयर करते हैं। ग्रोथ जो है अफ्रीका की वो यहाँ पर एक्सपेक्ट की जा रही है 2020 में काफ़ी कम नेगेटिव ग्रोथ रेट देखने को मिल रही है, minus two point one, five point one. अब यहाँ पर आप देखो तो अफ्रीका जो है वो ऑलरेडी काफ़ी हेल्थ चीज़ों से जूझ रहा है, जैसे कि एचआईवी हो गया, मलेरिया हो गया, डायबिटीज़ हो गया, हाइपरटेंशन हो गया, है ना। तो यहाँ पर काफ़ी जो हेल्थ और प्रॉब्लम जो इकोनॉमिक इश्यूज है उसे जूझ रहा है। अब यहाँ पर कोविड की वजह से और ज़्यादा प्रॉब्लम्स हमें अफ्रीका में देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पर चाइना अगर आप देखो तो उसने अपॉर्चुनिटी काफ़ी पहले ही ग्रास्प कर ली, वो यहाँ पर अफ्रीका के साथ पहले से ही एंगेज्ड है, है ना, ह्यूज चीज़ों के लिए। लेकिन चाइना की जो चीज़ है उसे यहाँ पर एक्सप्लॉइटेटिव माना जा रहा है। अब आप देखिए इंडिया है और चाइना है, ठीक है, इंडिया और चाइना में फ़र्क क्या है। चाइना अफ्रीका में, चाइना अफ्रीका में बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स लेकर आ रहा है, जैसे कि उसने 1860 किलोमीटर जो ये रेलवे है वो लाइन बिल्ड की 1975 में। उसी के साथ साथ यहाँ पर एनुअल ट्रेड जो है अफ्रीका के साथ 2019 में 208 बिलियन डॉलर का रहा है। जो इंफ्रास्ट्रक्चर है प्रोजेक्ट वो हमें देखने को मिल रहे हैं। चाइना जो है वो vast East Africa master railway plan भी बना रहा है, है ना। तो ये सीधे आप मेंस में लिख सकते हो बरा, बहुत इंपॉर्टेंट है जो पॉइंट्स है वो। अब दोनों में फर्क क्या है, दोनों में फर्क ये है, चाइना जब यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बनाता है तो अपने खुद के एम्प्लॉयज वो लेकर जाता है, अपने खुद के जो एम्प्लॉयज है, ठीक है, जो भी एम्प्लॉयज हो वो लेकर जाता है, जो लेबर्स है वो लेकर जाता है, ठीक है। इससे क्या होता है, इससे सिर्फ अफ्रीका में क्या हो रहा है, अफ्रीका में जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है वो हो रहा है, लेकिन वहाँ के लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल रही है नहीं मिल रही है, कुछ नहीं हो रहा है। वहाँ की क्या इकोनॉमिक एक्टिविटीज बढ़ रही है, नहीं हो रही है। लेकिन इंडिया क्या करता है, इंडिया जब इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट करता है उस टाइम पर उनके एम्प्लॉयज, उनके लेबर्स को वहाँ पर हायर करता है, जिससे कि उनको एम्प्लॉयमेंट मिलेगा और उनकी यहाँ पर स्थिति जो है वो बड़ी होगी। तो ये फर्क है इंडिया में और चाइना में। तो इस तरीके से हमें देखने को मिलता है। तो इसलिए चाइना जो है उसका एक्सप्लोरेटिव रोल जो है वो माना जाता है। अब लास्ट फ्यू ईयर्स में देखा जाए तो इंडिया जो है उसने भी यहाँ पर रिलेशंस अफ्रीका के साथ काफ़ी ज़्यादा सुधारे हैं। इंडिया अफ्रीका ट्रेड जो है 2018 में 62 बिलियन डॉलर्स तक पहुंच गया था। अगर हम 2009-10 की बात करें 39 बिलियन डॉलर्स देखने को मिल रहा था। साउथ एशिया के बाद अफ्रीका जो है सेकेंड लार्जेस्ट रिसिपिएंट है इंडिया ओवरसीज असिस्टेंस का। लाइन ऑफ क्रेडिट जो है वर्थ 10 बिलियन डॉलर जो है 41 कंट्रीज जो है अफ्रीका में उसमें स्प्रेड होता हुआ।
एक लोन के तरीके का आप समझ सकते हो लाइन ऑफ क्रेडिट को। बायलैटरल कोऑपरेशन जो है उसमें सोलर एनर्जी डेवलपमेंट, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके मेंस के लिए। Solar energy development, information technology, cyber security, maritime security, disaster relief, counter terrorism, military training, तो ये सब के लिए बायलैटरल कोऑपरेशन जो है हमें देखने को मिलता है। इंडिया ने बहुत सारे इनिशिएटिव्स भी यहाँ पर लिए हैं जिससे कि क्लोजर रिलेशन जो है डेवलप किए जा सके। First ever India Africa defence minister conclave भी देखने को मिला था। इंडिया 50,000 स्कॉलरशिप जो है प्रोवाइड करता है अफ्रीकन स्टूडेंट्स के लिए हर साल। अब यहाँ पर क्या किया जाना चाहिए, इतना सब तो हो रहा है, इतना सब तो इंडिया कर रहा है, लेकिन और क्या किया जा सकता है, है ना। तो ये होता है The Indian Express की खासियत जो आपको द हिंदू में देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पर क्या है, आरोग्य सेतु ऐप और ई ग्राम स्वराज ऐप जो है रूरल एरिया के जो लाया गया है जिससे कि कोविड नाइन्टीन की मैपिंग की जा सके, तो ये टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हम शेयर कर सकते हैं अफ्रीका के साथ, जिससे कि कोऑपरेशन और ज़्यादा बढ़े। उसी के साथ साथ अफ्रीकन स्टूडेंट्स जो है जो इंडिया में आते हैं हायर एजुकेशन के लिए, वो काफ़ी डिसरप्ट हो गया, उनकी जो मूवमेंट है काफ़ी डिसरप्ट हो गई है। तो यहाँ पर जो ई विद्या भारती है, टेली एजुकेशन, उसे यहाँ पर एक्सपांड किया जा सकता है, है ना। एक वर्चुअल यूनिवर्सिटी यहाँ पर स्टैब्लिश की जा सकती है। एग्रीकल्चर फूड सिक्योरिटी जो है उसका यहाँ पर फलक्रम, यहाँ पर टाइज को फलक्रम बन सकता है, वो डीपनिंग टाइज करने के लिए एक टर्निंग पॉइंट बन सकता है एग्रीकल्चर और फूड सिक्योरिटी। इंडिया जो है वो यहाँ पर लोकस्ट अटैक, क्योंकि हमने देखा है हॉर्न ऑफ अफ्रीका, वहां पर वो काफी ब्रीड करते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, कोलैबोरेशन के साथ यहाँ पर उससे लड़ने में काम आ सकता है। तो ये चीजें इंडिया कर सकता है। उसी के साथ साथ इंडिया और जापान जो है वो कॉमन इंटरेस्ट शेयर करते हैं जो अफ्रीकन डेवलपमेंट है उसके लिए पार्टनरशिप इंडिया और जापान की देखने को मिलती है। अब यहाँ पर कोविड नाइन्टीन क्राइसिस अगर देखे जाए तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये सारी चीज़ों को नए फॉर्मेट में लाने की बात होगी। मतलब क्या है, यहाँ पर क्वाड प्लस जो है India, USA, Japan, Australia recently बाकी कंट्रीज के साथ भी एंगेज हो रहे हैं, जैसे कि Vietnam, New Zealand, Israel, Brazil, जिससे कि उनके व्यूज जो है वो एक्सचेंज हो सके। अब यहाँ पर जो कोऑपरेशन है, ये जो क्वाड प्लस है, ये कोऑपरेशन जो है उसके लिए प्रपोज कर सकते हैं हम सिलेक्टेड अफ्रीकन कंट्रीज के लिए, जिससे कि क्या होगा, अफ्रीकन कंट्रीज जो है उनकी डेवलपमेंट यहाँ पर हो सके। तो ये सारी चीज़ें जो है वो इंडिया यहाँ पर कर सकता है। तो यहाँ पर हमने क्या क्या देखा इस आर्टिकल के जरिए कि अफ्रीका की कंडीशन, चाइना जो यहाँ पर जो एडवांटेज उठा रहा है, इंडिया जो एक्चुअल में कर रहा है, और इंडिया को क्या किया जाना चाहिए, है कि नहीं। मेंस ओरिएंटेड पूरा पैकेज यहाँ पर हमें मिल गया। चलिए नेक्स्ट इस पर बढ़ते हैं, health partnership. Health partnership G S three के लिए इंपॉर्टेंट है। Approximately 70% of the health care services जो है इंडिया में वो यहाँ पर प्राइवेट प्लेयर जो है वो प्रोवाइड करते हैं। प्राइवेट हेल्थ केयर जो है ये यहाँ पर काफ़ी क्रम्बल हो रहा है इकोनॉमिक कंस्ट्रेंट की वजह से, बाकी फैक्टर्स की वजह से। इंडिया का एंटायर हेल्थ केयर सिस्टम जो है वो क्रम्बल हो रहा है। अब यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से भी हमें देखने को मिलती है, इंडिया की अगर हम डॉक्टर टू पॉपुलेशन रेशो देखें तो वो हमें जो डब्ल्यू एच ओ की तरफ से रिकमेंड किया गया है उससे काफ़ी कम देखने को मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखोगे तो डब्ल्यू एच ओ जो है उसका आइडल रेशो है one is to one thousand, ठीक है। अब देखिए एक्चुअल में कितना देखने को मिल रहा है, काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पर इंडिया की पॉपुलेशन अगर देखा जाए तो नंबर ऑफ डॉक्टर जो यहाँ पर रेशो को मीट करने के लिए चाहिए तो इतने चाहिए हमें, इतने ज़्यादा। तो एज पर एस्टिमेट इंडिया जो है वो 6 लाख डॉक्टर शॉर्ट कर रहा है और 20 लाख नर्सेज जो है वो शॉर्ट कर रहा है। अब यहाँ पर देखिए जो नंबर ऑफ इन्फेक्शन है वो राइज हो रहे हैं। इंडिया जो है उसको बहुत ज़रूरी है मेडिकल स्टाफ और एमिनिटीज़ जो है उसे यहाँ पर प्रोवाइड करना। According to health minister India जो है उसके पास nine lakh fifty thousand active doctors है। अब यहाँ पर हेल्थ मिनिस्ट्री जो है उन्होंने प्रेडिक्ट किया है नंबर ऑफ केसेस जो है यहाँ पर पीक पर जा सकते हैं इतने ज़्यादा, तो नंबर ऑफ डॉक्टर जो है काफ़ी लो हमें देखने को मिल रहे हैं। तो अगर गवर्नमेंट को यहाँ पर सक्सेसफुल फाइट करना है कोविड के साथ तो यहाँ पर मेडिकल इंस्टीट्यूशन जो है बिल्ड करना रैपिडली काफ़ी ज़रूरी है। नंबर ऑफ डॉक्टर जो है उन्हें इंक्रीज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इंडिया को अगर अचीव करना है one is to one thousand का रेशियो तो यहाँ पर एडिशनल 2.7 मिलियन डॉक्टर जो है 2030 तक यहाँ पर, अ, प्रोड्यूस करने पड़ेंगे। आप सोचिए कितने ज़्यादा चाहिए, है ना। यहाँ पर स्पेंडिंग जो है हेल्थ सेक्टर पर वो इंक्रीज करना बहुत ज़रूरी है। उसी के साथ साथ यहाँ पर नए मेडिकल इंस्टीट्यूशन जो है उसे कंस्ट्रक्ट करना ज़रूरी है। सेमी प्राइवेट या फिर प्राइवेट जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है उसकी अरेंजमेंट करना ज़रूरी है। अब यहाँ पर प्राइवेट पार्टी जो है उसे अगर हम यहाँ पर लाते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, दो इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे। एक तो जो डॉक्टर की डेफिसिट है इंडिया में वो यहाँ पर इरेडिकेट हो जाएगी, वो यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी। दूसरा जो इकोनॉमी है जो कि यहाँ पर बहुत ज़रूरी है बूस्ट करने के लिए ऑलमोस्ट अनटैप्ड मार्केट को, वो भी यहाँ पर हो जाएगी। तो ये जो चीज़ें हैं यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट हमें देखने को मिलती है। तो ये भी मेंस पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। अगर गवर्नमेंट को यहाँ पर अचीव करना है ideal ratio health care workers और कंट्री की पॉपुलेशन के, तो यहाँ पर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को यहाँ पर एडुकेटली बूस्ट करना पड़ेगा। जो एफडीआई है सेक्टर्स को वो प्रोवाइड करना पड़ेगा। जो यहाँ पर बायो मेडिकल रिसर्च है वो यहाँ पर स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। जो यहाँ पर made in India health technologies है उसमें इन्वेस्ट करना पड़ेगा, है ना। क्योंकि हेल्थ टेक्नोलॉजीज को जब हम बढ़ावा देंगे, जब यहाँ पर स्टार्टअप्स को हम बढ़ावा देंगे, तब जाकर यहाँ पर प्रॉपर हो सकता है। जो स्टार्टअप्स है उसे टैक्स कट यहाँ पर प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। तो सोल्यूशन ओरिएंटेड आर्टिकल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हेल्थ केयर को कैसे यहाँ पर हम बढ़ा सकते हैं, क्योंकि पेंडेमिक की वजह से हेल्थ केयर पर बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा हो गया है और इसीलिए क्वेश्चन मेंस में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर माइग्रेंट जो है वो यहाँ पर अब उनको पे नहीं करना पड़ेगा घर पर जाने के लिए, इंश्योर किया है सुप्रीम कोर्ट ने। पहले यहाँ पर बेंच ने मना कर दिया, डिक्लाइन कर दिया था उनके बारे में सुनने के लिए, लेकिन अब यहाँ पर ये चीज़ बोली गई है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये हमें देखने को मिलती है। तो आइए यहाँ पर हम जब, अ, रिवर देखते हैं जो मैंने आपसे पूछी थी, तो यह ब्रह्मपुत्रा रिवर, ठीक है, ब्रह्मपुत्रा रिवर का कोर्स है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इसके रिगार्डिंग आपने इन्फॉर्मेशन जो है जरूर लिखी होगी। ये हमारे वीडियो का एंड। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो आप शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।